Welcome back everyone to the channel Psycho IAS। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी यूनिट learning सिक्स यूनिट के हम पी वाई क्यूज़ के बारे में कि किस प्रकार के पी वाई क्यूज़ आते हैं इस वाले टॉपिक से। एंड जो बच्चे हमारी वीडियो देख रहे हैं वो अपनी जो आंसर राइटिंग है उसको स्टार्ट कर दीजिए। आंसर राइटिंग करना आपके लिए अब आसान हो गया है, आप इसको देख देख के बढ़िया से आंसर कर सकते हैं जो लेक्चर्स हैं उनको। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे साथ हमारे कोर्सेज़ के अंदर तो आपको स्वागत है। नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ पे व्हाट्सएप करके आप डिटेल ले सकते हैं, आप बात कर सकते हैं। ठीक है, चाहे आपका मीडियम हिंदी है चाहे आपका मीडियम इंग्लिश है। ठीक है, ओके। एंड जिनको आंसर राइटिंग करने के लिए बोला है वो अपने आंसर सबमिट करेंगे जल्द से जल्द, इसका आप ध्यान रखें। ये देखिए आपका psychology optional का पेपर 2022 का सेक्शन नंबर ए में देखते हैं हम सवाल हमको लर्निंग से कहाँ मिल रहा है। लर्निंग से सवाल देखते हैं, ये आपको दिख रहा है 10 नंबर के लिए, बड़ा ही आसान सिंपल सा सवाल पूछा गया है आपसे 10 मार्क्स के लिए। आप बड़े ही आराम से लिख सकते हैं। How can parents use reinforcement contingencies to manage their children's aggressive behaviour. अभिभावक अपने बच्चों के आक्रामक व्यवहार को प्रबंधित करने के लिए पुनर्बलन आकस्मिकताओं का उपयोग कैसे कर सकते हैं। 10 मार्क्स का सवाल है, 2 पेजेस आपको फिल करने हैं। बताइए यहाँ पे रीइंफोर्समेंट कंटिजेंसीज क्या होती हैं, ठीक है, और आक्रामक व्यवहार क्या होता है, किस प्रकार से उसमें मदद मिल सकती है, ठीक है, क्या रिलेशनशिप स्टेब्लिश होगा वहाँ पे, इसको आप बता के बड़े ही आसानी से आप 10 मार्क्स यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, जितना आप लिखते जाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उतना आपका आंसर परिपक्व, मैच्योर और अच्छा होता जाएगा इन टर्म्स ऑफ साइकोलॉजी। ठीक है, फिर देखते हैं अगला सवाल कुछ यहाँ पे मिल रहा है हमको तो आपके learning topic से। Then आपको मिलता है यहाँ पे what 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 what, यहाँ पे देखिए लर्निंग लर्निंग, ओके, ये देखिए 20 नंबर में सवाल पूछा गया है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका ये यूनिट नंबर 6 का। Learning occurs not only through conditioning but also from our observations of others. ठीक है, सीसी की बात कर रहे हैं, ओसी की बात कर रहे हैं। Discuss this statement from children's point of view. अच्छा, एक एक्सपेरिमेंट भी लिखना है आपको, मेंशन करिए, 20 मार्क्स का है। What are the pros and cons of observation learning for children. ठीक है, बच्चों में किस प्रकार से इसके फ़ायदे हैं, पॉजिटिव्स क्या हैं, नेगेटिव्स क्या हैं, वो आपको बताना है। अधिगम केवल अनुकूलन कंडीशनिंग के माध्यम से नहीं होता, बल्कि हमारे द्वारा दूसरों के अवलोकन से भी होता है। यही बताने के लिए तो वो मिस्टर आए थे। बच्चों के दृष्टिकोण से इस कथन का वर्णन कीजिए। बच्चों के लिए प्रेक्षणात्मक अधिगम के गुण और अवगुण क्या हैं, उनको आपको बताना है। 20 मार्क्स के लिए 4 पेजेस फिल करना है। अच्छे से एक्सपेरिमेंट का नाम लिखिए, काफ़ी सारी चीज़ें बताइए इसके अंदर और अपने आंसर्स लिखिए। ठीक है, तो 2022 में आपने देखा कितने नंबर का आया था, 2022 में आपने देखा 20 प्लस 10, ठीक है, 30 मार्क्स का सवाल आपको था यहाँ से।
और यहाँ अगर आपने इंटेलिजेंस पढ़ा होता और इथोलिंग्विस्टिक थोड़ा सा पढ़ा होता, आपने भाषा की बात की होती, तो आपको ये वाला पूरा सेक्शन जो था 8 वाला वो बड़े ही आसानी से बन जाता। थर्ड भी देखिए, साल आपका 2021 का सवाल है, 15 मार्क्स के लिए। क्या बोल रहा है यहाँ पे, ये बोल रहे हैं describe the principles of classical conditioning. Again classical conditioning 22 में पूछा, 21 में भी पूछा। Illustrate the application of classical conditioning principles in our real life. यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, आप बातचीत कर रहे हैं आपके प्राचीन अनुबंधन के बारे में, ठीक है, कि प्राचीन अनुबंधन क्या होता है, इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं वो बताइए, सारी चीज़ें बताइए 1 2 3 4, एंड then illustrate करिए अपने एप्लीकेशन कि आप क्लासिकल कंडीशनिंग रियल लाइफ में आप कैसे इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। 15 मार्क्स का सवाल है आपके लिए ये। एक पेज में आप क्लासिकल कंडीशनिंग के प्रिंसिपल्स बताइए और अगले 2 पेजेस में या 1.5 पेजेस में आप बताइए कि एप्लीकेशन कैसे क्लासिकल कंडीशनिंग का कैसे कर सकते हैं आप रियल लाइफ में, ठीक है। जितने आप लाइव एग्जाम्पल्स देंगे उतना आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। अगला देखिए 2020 में सवाल आया था 10 मार्क्स के लिए again, discuss the reasons why rewards may backfire and not produce their intended results for behaviour. कारण बताइए कि पुरस्कार कैसे विपरीत असर कर सकता है और व्यवहार के लिए आशाजनक परिणाम नहीं देता है, ठीक है। देन नंबर सी, थोड़े से टफ सवाल थे ये। Any sort of learning takes place with the help of suitable associations and reinforcement, ठीक है, बस प्रश्न घुमा दिया है, चीज़ें एक ही पूछ रहे हैं। Critically examine that how much cognitivist, gestaltist and evolutionary psychologist agree with the statement. Evolutionary जो है आपके सिलेबस में नहीं है, बट यहाँ पे पूछ लिया उन्होंने, ठीक है। इतना सब पढ़ रहे हैं आप फर्स्ट से लेके 14 टॉपिक्स तक, तो आपको इवोल्यूशनरी थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा, मालूम पड़ जाएगा, बट स्टिल ठीक है, 15 मार्क्स के लिए सवाल है, इसको आपको आंसर करना चाहिए। एंड then साल 2019 क्या पूछ रहे हैं वो, थोड़ा सा डीप घुस गए वो। Discrimination and generalisation are two complementary processes in skill learning, discuss with reference to operant conditioning, ठीक है। कौशल अधिगम सीखने में विभेदीकरण तथा सामान्यकरण दो पूरक प्रक्रियाएं हैं, मिक्स कर दिया है सवाल को। क्रिया प्रसूत अनुकूलन का हवाला देते हुए इस पर चर्चा कीजिए। यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपको क्लासिकल कंडीशनिंग मेंशन मत करिएगा, 10 मार्क्स के लिए सवाल है, ठीक है, I guess yes 10 marks के लिए ही है, है ना। किसके रेफरेंस पे चेक करना है आपको, ऑपरेंट कंडीशनिंग के। कौन सा आ जाएगा आपका, स्किनर बॉक्स वाला जो बताया था उसके रेफरेंस पे आप इसको सॉल्व करें। देन आपका अगला आता है व्हाट इज प्रतिस्थानिक अधिगम क्या है, what is vicarious learning, discuss its applications in acquisition of emotional responses. संवेगात्मक अनुक्रियाओं के अर्जन में इनके अनुप्रयोग की विवेचना कीजिए। नाइन्थ वाला टॉपिक आपका इंक्लूड कर दिया यहाँ पे, 15 मार्क्स के लिए सवाल, ठीक है। देन अगेन सेवन ए, संप्रत्यय को परिभाषित कीजिए, विभिन्न प्रकार के संप्रत्यय तथा उनके निरूपण में शामिल प्रक्रियाओं को उदाहरण की सहायता से स्पष्ट कीजिए। Define concept, illustrate different types of concept कौन कौन से होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट एंड कौन से होते हैं, and processes involve in the formulations of the same. 20 marks का सवाल है अगेन आपके लिए, ठीक है। तो देख रहे हैं 20, 35 एंड आपके 10 मार्क्स, मतलब 45 मार्क्स के सवाल आपके learning topic से।
देन अगेन देखिए 2018, परीक्षण कीजिए कि प्रायिकता अधिगम अन्य प्रकारों के अधिगम से किस प्रकार भिन्न है, उदाहरण प्रस्तुत कीजिए। एक ही बार आपसे प्रोबेबिलिटी लर्निंग पूछी गई थी, उसके बाद देन नेक्स्ट अभी यहाँ पे फोकस नहीं कर रहे हैं। Probability learning is different from other types of learning, give examples. Option number B 15 marks का, ये 10 मार्क्स का, again 25-30 marks on an average. Average बात करें 30 मार्क्स आपका आता ही आता है learning टॉपिक से। Differentiate between positive and negative types of reinforcement and punishment, बड़े ही आराम से आप 2 पेज में फिल कर सकते हैं इसको। Describe how these could be applied to enforce putting on the seat belts while driving, तो एग्जाम्पल ही दे दिया वो वाला लेक्चर वाला, ठीक है। तो इसको भी आप कर सकते हैं 15 मार्क्स के लिए बड़े ही आराम से, ठीक है। तो ये थे आपके 2018 से लेके, चलिए ये थे आपके 2018 से लेके 2019, 2020, 2021 एंड 2022, ठीक है। 1 2 3 4 5, ये आपके जो है 5 सालों के सवाल कौन से टॉपिक से, आपके यूनिट नंबर 6 से। इसी के साथ 6 मिनट भी हो गए, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स हैं, आपने देख लिए कौन कौन से सवाल आपके आते हैं। तो अपना सिलेबस उठाइए और वहाँ से आंसर राइटिंग करना स्टार्ट करिए, पढ़िए उसको एंड आंसर राइटिंग स्टार्ट करिए, ठीक है। ऑन एन एवरेज आपके कितने जाते हैं, ऑन एन एवरेज आपके 30 मार्क्स जाते हैं यहाँ से, ठीक है। 30 मार्क का आपको जो यहाँ मिलता है। तो अगर आप इस टॉपिक को भी अच्छे से करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। All right, so thanks for watching the video. Video अगर आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी और टॉपिक के साथ, किसी और चीज़ के साथ। Thank you and have a nice day ahead.